जय गुरुदेव। जय गुरुदेव। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुदेवो महेश्वरः। गुरुः साक्षात परम ब्रह्म, तस्मै श्री गुरुवे नमः। अर्चनी वंदनी प्रातः स्मरणी परम पूजनी। गुरुदेव के चरणों में बारंबार प्रणाम कर प्रारंभ करते हैं। विश्वकर्म प्रकाश ग्रंथ के पांचवा अध्याय, शिलान्यास, उसका वर्णन अध्ययन चल रहा है और उस क्रम में 208 श्लोकों को देख चुके हैं। उसके आगे आप कहते हैं कि देखो, जो शिलान्यास करना है उसमें पांच शिलाएं ली है और इनको ईशान आदि के क्रम से स्थापित करना है, लगाना है, न्यास करना है। तो ईशान के क्रम से कहा नंदा, भद्रा, जया, रिक्ता, पूर्णा, तिथियों के भी नाम हैं ये, और उन पर शिलाओं पर चिन्ह बनाए जाते हैं। पॉजिटिविटी रेडिएटिंग एलिमेंट्स जो साइन है, चिन्ह है, वो बनाए जाते हैं। तो नंदा में पद्म का चिन्ह बनाते हैं, भद्रा में सिंहासन का, जया में तोरण का, रिक्ता शिला पर छत्र व कछुआ बनाया जाता है तथा पूर्णा शिला पर चार भुजा वाले भगवान विष्णु उनका चिन्ह बनाते हैं और इनको ईशान आदि के क्रम से चारों दिशाओं में स्थापित करते हैं। इनका कलश से अभिषेक भी किया जाता है, स्नान कराया जाता है। ये शिलाएं ऋषियों की पुत्रियां हैं और इन पर जब आवाहन करते हैं ब्रह्मा, विष्णु, रुद्र, ईशान और सदाशिव का, और कलश के जल से उनको स्नान कराते हैं। ये सारा कार्य एकाग्रचित्त होकर करना चाहिए, दत्तचित्त होकर करना चाहिए। शिलान्यास से हमें दिशाओं के गुण पता चलते हैं और किस प्रकार स्नान कराते समय उसका अभिषेक करते हैं, पॉजिटिवली चार्ज करते हैं, तो किन पदार्थ से स्नान कराना और किस मंत्र से कराना, इसके आगे उसका वर्णन है। तो अग्निमूर्धा जो मंत्र है उससे जल से स्नान कराते हैं, अश्वत्थ मंत्र से पंचकषाय और पत्ते के जल से, इसी प्रकार गोमूत्र से गायत्री मंत्र द्वारा, गोबर से गंध द्वारा मंत्र के द्वारा, इसी प्रकार दूध से, दही से, घी से, शहद से, पंचगव्य से, कुशा से, कुशाओं के जल से, दूर्वा के जल से, गंध से, पंचगव्य से, औषधि के जल से, फल के जल से, बेल के सींग की मिट्टी से, धान्य के जल से, कलश के जल से शिलाओं को स्नान कराया जाता है। अक्षत के जल से, यव के जल से, तिल के जल से, नदियों के जल से, हल्की मिट्टी से, हल्की जो अग्रभाग में मिट्टी लगी होती है, शहद लगी हुई मिट्टी से, सोना उसके जल से, चांदी के जल से, तीर्थ के जल से, इस प्रकार विभिन्न जलों से, कलशों से वो शिला का स्नान कराया जाता है। यह सब उस शिला को पॉजिटिव एनर्जी से चार्ज करने की विधि है, सकारात्मक ऊर्जा से आवेशित करने की विधि है। उसके पश्चात शुद्ध जल से स्नान कराए, फिर सफ़ेद वस्त्र से पहुंचकर सभी प्रकार के गंध जो हैं, सभी अंग जो हैं उस पर लेपन करें और ब्रह्मा आदि देवता का नाम लेकर षोडशोपचार, उसमें आह्वान आदि सब आएगा, उससे पूजन करें। और क्या करें, सोना वस्त्र आभूषण देकर पुण्यवाचन करके शिला की स्थापना करें। और कलश रखे तो कलश में सर्वौषधि है, जल है, पारा है, घी है, रत्न है, शहद है, ये रखना चाहिए। और उसके पश्चात श्रेष्ठ लग्न में, मुहूर्त में पांच प्रकार के वाद्य यंत्र बजाकर ये नंदा आदि जो शिला है उनकी स्थापना करना चाहिए। स्थापना करने के बाद उन शिलाओं से प्रार्थना करेंगे। जो जिस दिशा की शिला है उससे हमको उन दिशाओं के गुण पता लगेंगे। तो नंदा भद्रा जया रिक्ता पूर्णा जो शिला है उससे प्रार्थना की जाती कि हे नंदे, तुम इसको देने वाली हो, ये हमको दो। उसको अब देखने का प्रयास करते हैं। तो नंदा शिला जिसका जो कलश है वो है पद्म, भद्रा पर महापद्म, जया जो है वो शंख नामक कलश के ऊपर स्थापित है, रिक्ता के लिए विजय कलश है और पूर्णा के लिए सर्वतोभद्र नामक कलश है। इन पे चिन्ह भी होते हैं, इन कलशों पर ये चिन्ह विशेष रूप से बनाए जाते हैं। नंदा से प्रार्थना करते हैं, आनंददायी कामना की पूर्ति, लक्ष्मी। नंदा शिला जो है, नंदा की जो दिशा है, क्योंकि दिशा जो है वो ईशान क्रम से तो बताया है, पर कहीं-कहीं ग्रंथों में आग्नेय आदि क्रम से भी मिलता है। भद्रा जो है वो लोगों का कल्याण करने वाली, आयु देने वाली, कामना देने वाली, सुखदायक।
जयाशिला से प्रार्थना करते हैं कि आप जय को देती हो, आनंद देती हो, गौरव देती हो। रिक्ता शिला जो है वो रिक्तता के दोष का नाश करती है और पूर्णा शिला आयु कामना धन और पुत्रदायी है। तो यहाँ Shilanyasa के माध्यम से हमें दिशाओं के गुण क्रम से मिलते हैं, प्राप्त होते हैं। जैसे दुर्गा जी की आराधना करते हैं तो उनसे शक्ति चाहते हैं, लक्ष्मी जी से धन संपत्ति चाहते हैं, वैभव चाहते हैं। तो जो जिस देवता की क्वालिटीज़ हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, उनसे उसी प्रकार की प्रार्थना की जाती है। ठीक इसी प्रकार यहाँ शिलाओं के माध्यम से दिशाओं के गुण बताए। और ये ऋषि की पुत्रियाँ हैं तो इनको वस्त्र में लपेटकर वहाँ स्थापित किया जाता है। इस प्रकार से अभी हमने Shilanyasa विधि को देखने का, समझने का प्रयास किया और कार्य की समाप्ति के समय ये विसर्जन मंत्र उसको भी देखने का प्रयास करते हैं। अब ये जो कार्य है ये समाप्त हो रहा है, पूर्ण हो रहा है, तो सभी देवगण से प्रार्थना करें कि भाई आप जो है इस पूजा को ग्रहण करो और पुनः आना, अपनी कामना की सिद्धि के लिए पूजा को आप ग्रहण करो और आप पुनः पधारना इस प्रकार से। फिर पूर्व मुख करके आचार्य को जो भी सामग्री देना है अपनी सामर्थ्य के अनुसार वो देना चाहिए। उत्तर दिशा की ओर मुख करके ब्रह्मा जी से बारंबार क्षमा याचना करना चाहिए कि किसी प्रकार की यदि त्रुटि हो गई हो तो आप हमको क्षमा करो। फिर जैसी सामर्थ्य है उसके अनुसार सभी को, आचार्य को, ज्योतिषी को, स्थपति को, वैष्णव को, इनको दक्षिणा आदि देकर संतुष्ट करना चाहिए। घी में अपना मुख देखे और भस्म लगाए अपने माथे पर और अन्य जो जन हैं सबको उचित दक्षिणा दे और जो अन्य व्यक्ति हैं, नेत्रहीन हैं, कुछ हैं, उनको दान करें। इस प्रकार करने से व्यक्ति जो है वो लक्ष्मी पुत्र पौत्र से युक्त होता है। इस प्रकार से आज अपन ने विश्वकर्मा प्रकाश ग्रंथ के पांचवें अध्याय को देखने का प्रयास किया। ये Shilanyasa विधि को विस्तार से इसमें बताया गया है। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव।